बस अमित, मैं शादी की शॉपिंग करते करते ठक चुकी हूँ, अब बागी शॉपिंग शादी के बाद कर लेंगे तुम इस शादी से खुश तो हो ना? अफकोर्स मैं खुश हूँ, और वैसे भी तुम जैसा लविंग, केरिंग हस्पेंट पाकर कौन दड़की खुश नहीं होगी? ममी, दरवाजे पे शायद कोई है, मैं आप से बाद में बात करती हूँ ये पार्सल किसने बेजा है? अरे वाँ, किसी ने मेरे लिए बुक बेजी है, वाँ ये बुक तो ऐसा लगता है, जैसे मेरी लाइफ पर लिखी गई हूँ सुनें, मैंने मेरी प्रोजेक्ट फाइल बना दी है अब मैं तुमारी प्रोजेक्ट फाइल बराने में तुमारी मदद कर सकती हूँ थैंक यू सो वेरी मच, शमिता तुम जल्दी से मेरी प्रोजेक्ट फाइल बनवा दू सच मैं यार, तुम मेरी सबसे अच्छी दोस्त हो अच्छानक सुमित को पेट दर्द हुआ और इसकी तब्यत खराब हो गई गवरानी की कोई जरुवत नहीं है, उस टेस लिख दिये हैं, यह ने करा लिना आपका बेटा सेंट जेवियर से में पढ़ता है ना यस डॉक्टर सेंट जेवियर में हमारा मेडिकल केम्प लगा था, तब मैंने उसे वहाँ देखा था सुमित की तो कुछ दिन बाद ही डेथ हो गई थी ना इस बुक के इसाब से सुमित के डॉक्टर नहीं उसका मर्डर किया था मगर क्यों एक्सक्यूज मी क्या आप मुझे बता सकते हैं नवंबर 2015 को सुमित अवस्ति नाम के पेशेंट की डेथ हुई थी उनका ट्रीटमेंट कौन कर रहा था कौन सी डॉक्टर कर रहे थे क्या आप मुझे बता सकती हैं लेट मी चेक सुमित अवस्ति की डेथ 16 नवंबर 2015 को हुई थी उनकी ओपन हार्ट सरजरी हुई थी डॉक्टर अमित गुपता ने उनकी सरजरी की थी और ऑपरेशन थेटर में ही उनकी डेथ हो गई थी अमित क्या तुम सुमित अवस्ति को जानते हो अरे हाँ वो तुम्हारा स्कूल फ्रेंड सुमित अवस्ति तुम्हें कैसे पता कि सुमित अवस्ति मेरा स्कूल फ्रेंड था मैंने तो तुम्हें कभी बताया ही नहीं उसके बारे में मैं बताती हूँ तुम्हें कैसे पता है क्योंकि तुमने उसका मर्डर किया है हाँ किया था मैंने उसका मर्डर क्योंकि तुम उसके प्यार में थी और अगर वो जिन्दा होता तो तुम उसी से शाजी करती है मेरी कभी नहीं हो पाती अरे डॉक्टर को तो भगवान का दरज्या देते हैं और तुमने तो डॉक्टर होके एक मासूम की जान दे लिए आई हेट यू अमित आई हेट यू और अब कभी मुझे अपनी शकल मत दिखाना अरे ये इस बुक पे ब्लड कहां से आया शामिता तुम्हें पता है प्रॉक्टर अमित कुप्ता ने अपनी बिल्डिंग से बूद कर सुसाइट कर लिया मुझे पता है ये तुमने किया है सुमेत अर्ड अर्ड़ा उयोग से बुढ किया मुझे अंदक्टर लिया झाल